Hello children, this is class three. पिछले वीडियो में आपने जाना कि समान अर्थ वाले शब्दों को हम लोग पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें एक साइड पिक्चर, कुछ पिक्चर बने हुए हैं और दूसरे साइड कुछ शब्द दिए गए हैं। इन इन चित्रों से मिलते जुलते जो शब्द हैं आपको इससे उसका मिलान करना है। जैसे कि पहला में आप देख रहे हैं, पहले में आप देख रहे हैं कि पक्षी का, एक पक्षी का चित्र बना है जिसका कि जिसका मिलता जुलता शब्द होगा पंछी, खग और पक्षी। तो आप इस पक्षी को इस सबसे मिलान कर सकते हैं। दूसरा है घर, तो घर का पर्यायवाची शब्द होगा घर, आवास और गृह। तीसरा है पत्र, यानी कि चिट्ठी, तो इसका पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पत्र, खत और चिट्ठी। आप इस चित्र को इन शब्दों से मिला सकते हैं। तीसरा है पर, चौथा है पर्वत, तो इसका पर्यायवाची शब्द होगा, इसका मिलता जुलता शब्द है पहाड़, पर्वत और गिरी। तो आप इन, इस चित्र को इस शब्द से मिला सकते हैं। और पांचवा है फूल, इसका पर्यायवाची शब्द होगा पुष्प, सुमन और फूल। तो आप इस फूल फूल को इस, इसके पर्यायवाची शब्द पुष्प, सुमन और फूल से मिला सकते हैं। आप इस, आप इसे कॉपी में साफ-साफ लिखिएगा और इसे याद कीजिएगा। धन्यवाद।